पहले हमेशा इस तरह के तयार सोफे खरीद लेते थे, सोफे के नीचे सारा कच्रा होता था, इस भारी टेबल को भी हिलाना मुश्किल है, दो बच्चे मीटिंग रूम में खेलते हैं और यह जगह भी बहुत छोटी है, पतनी को इधर उधर जाना भी काफी मुश्किल होता है वहतर है कि एक छोटा गाड़ी लेकर एक साथ सब कुछ बाहर निकाले और यह खिडकियों और दीवार को भी हताएंगे, दीवार को सपोर्ट न करने वाली जगह पर किच्चन बार बना सकते हैं, जिसमें दोनों हमेशा पी सकते हैं, साथ ही कुछ लकडी के टुकड़ों से सीट बनाएंगे, जो सोफे की तुलना में बहुत ज्यादा स्टेबिलिटी हो सकता है, और नीचे के ड्रायर्स में हर तरह के छोटे मोटे सामान रख सकते हैं, और ऊपर की ओर बढ़ते हुए एक बुक शेल्फ बना सकते हैं, नीचे के एरिया में विभिन सजावटी सामान को रख सकते हैं, साथ ही साइड अलमारी बना सकते हैं, बीच में दो हलके चाइ टेबलें रख सकते हैं, जो अधिक convenient हैं, और बच्चे यहां खेलने में भी काफी बड़ा एरिया होता है, बालकनी को एक ऊची अलमारी में बदल सकते हैं, जिसमेंँ आप और आपकी पतनी क पसंदीदा किताबे को रख सकते हैं अंत में इस मीटिंग रूम के नजारे को देखो